राजिस्थान चुनाव के लिए तावर तोल परिवर्तन यात्राय कर राजिस्थान में परिवर्तनों की कोशिशों में जुटी भारती जन्ता पार्टी के पास आज राजिस्थान में ना तो कोई जनाधार है और ना ही जन्ता जी हाँ सिदे मुद्धे पर आएं तो कल राजिस्थान में भाजपक की परिवर्तन यात्राओं में प्रदेश के नेताओं द्वारा भीर नहीं जुटाने के चलते केंद्रिय ग्रेमंत्रियमिश्या भयंकर नराज होकर वापस उल्टे पैर दिल्ली की ओर रवाना होते दिख खाए दिये खबर दोस्तों एकदम पक्की और दैनिक भासकर नचापी है जिसमें साफ तोर पर लिखा है कि संग पदादिकारियों से शाह की मीटिंग कैंसिल ग्रह मंत्री और भाजपा अध्यक्ष नडड़ा दिल्ली रवाना परिवतन यात्राओं में कम भीड और गुट देश नीती देख रहे हैं अगामी पाज विधान सबा चुनावों के लिए बीजेपी ने अपनी तयारिया अभी से जम कर शुरू कर दी हैं राजिस्थान में बीजेपी परिवर्तन संकल प्यात्रा कर प्रदेश का चुनावी महौल अपने खेमे में करना चा रही है जिसक कर दिल्ली से राजिस्थान आय पार्टी के अध्यक्ष जेपी नड़ा और होम मिनिस्टर अमिशा को राजिस्थान में भाश्वा का असली हाल पता चल गया जिसके चलते उन्होंने देर रात तक मीटिंग चलाई और परिवतन यात्राओं में कम भीड होने और भाश्वा के राश्ट्री एध्यक्ष जेपी नड़ा और राश्ट्री संगठन महामंत्री बिये संतोष ने जैपूर के एक होटल में बुद्वार देर रात तक कई बड़े बड़े नेताओं के साथ प्रमुक नेताओं के साथ बैठकी पताय जा रहा है कि नड़ा वेशा परिवर्तन यात्राओं में कई जगाओं पर भीड नहीं चुटाने नेताओं की आपसी गुडबाजी के चल थे कई जगा स्थाने नेताओं के विरोध जैसी घटनाओं पर अपनी नराज गी जताई उन्होंने प्रदेश तर के नेताओं के बीच चल रही आपसी प्रतिस् नहीं कर पा रही हैं अब आप समझ सकते हैं कि अमिश्या का गुस्य में लाल होकर राजिस्थान से वापस जाना भाश्वा के लिए कितनी बड़ी खत्रे की घंटी है आपको बता दे कि बुद्वार देर रात हुई मीटिंग में प्रदेश अध्यक्स स्थीपी जोशी ने चुनाव प्रभारी अरुण सिंग जैसे बड़े बड़े निताओं से मीटिंग कर जब उन्हें राजिस्थान में भाश्वा का हाल पता चला तो वे अगले दिन अचानक संग बदादिकारों के साथ होने वाली मीटिंग वे दूसरे प्रग्राम कैंसिल कर दिल्ली के लिए रवाना हो गए यानि अभी प्रदेश में भाश्वा की सीयम रही वसंदुरा राज्ये जिने पार्टी से काफी समय से साइड लाइन किया जा रहा है उनसे अमिश्या की मुलाकात को कई माइनों से टटोला जा रहा था राजिस्तान में भाश्वा कव अपनी उम्मिद्वा सारियों से बात ना करने और अपने प्रोग्राम कैंसिल करने रैसे कार्णों पर अभी सपच्टा नहीं दी है वीजेपी ने लेकिन उससे पहले रैलियों में भीड को ना जुटाना उसमें गुस्सा होकर वापस दिल्ली चले जाना सब कुछ सावसां बया कर रहा है हो सके लाइक और शेयर कीजिए मिलते हैं आप से अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार